हमारे YouTube channel Gyan Sagar में आपका स्वागत है। किडनी की सेहत खराब होने से शरीर में कई तरह की समस्याएं हो सकती है। यह जानलेवा भी हो सकता है, इसलिए किडनी की हेल्थ का पूरा ध्यान रखना चाहिए। किडनी ब्लड को फिल्टर कर खराब चीज़ों और अतिरिक्त पानी को शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। आजकल लाइफस्टाइल और खान पान में गड़बड़ी की वजह से किडनी की बीमारियां तेज़ी से बढ़ने लगी है। किडनी अगर ठीक तरह से काम न करे तो यह जानलेवा हो सकता है। इसकी वजह से कई और बीमारियां बढ़ सकती है। हेल्थ एक्सपर्ट के मुताबिक किडनी की सेहत का ख्याल सबसे ज़रूरी है, क्योंकि क्रोनिक किडनी डिजीज़ जान भी ले सकता है। इसलिए जब भी इस तरह के लक्षण आए तो तुरंत डॉक्टर के पास जाकर टेस्ट करवाना चाहिए। इसे नज़रअंदाज करने से किडनी फेल भी हो सकता है। किडनी की बीमारी के लक्षण। पेशाब से जुड़ी समस्याएं। अगर किडनी की सेहत ठीक है तो यूरिन को बाहर निकालने के लिए वह ब्लड को सही तरह से फिल्टर करता रहता है। जब किडनी ठीक से काम नहीं करता है तब पेशाब से संबंधित कई समस्याएं हो सकती है, जैसे बार बार पेशाब आना, पेशाब में झाग या बुलबुला निकलना। इस तरह की समस्या दिखने पर तुरंत सावधान हो जाना चाहिए, डॉक्टर से मिलकर इलाज करवाना चाहिए। त्वचा में खुजली। अगर आपकी स्किन ड्राई है और उसमें खुजली हो रही है तो यह भी किडनी की बीमारी का संकेत हो सकता है। इसका मतलब है कि किडनी बीमार है और ब्लड में खनिज और पोषक तत्व असंतुलित हो रहे हैं। खून में फास्फोरस ज़्यादा होने पर खुजली की समस्या होती है। ये समस्या किसी दूसरी वजह से भी हो सकती है, लेकिन अगर यह लंबे समय तक है तो परेशानी बढ़ सकती है। हाथ पैर में सूजन। जब किडनी शरीर से अतिरिक्त तरल पदार्थ और सोडियम बाहर नहीं निकाल पाती है, तब चेहरे, पैर या निचले हिस्सों में सूजन की समस्या होने लगती है। इसे एडिमा भी कहते हैं। अगर समय पर सूजन पर ध्यान न दिया जाए तो बड़ा खतरा हो सकता है, इसलिए इसे गंभीरता से लेना चाहिए और तुरंत डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। किडनी की बीमारी के अन्य लक्षण: जी मिचलाना या उल्टी की समस्या होना, भूख कम लगना, थकान और कमजोरी होना, नींद की समस्या होना, पेशाब कम या ज़्यादा आना, मांसपेशियों में ऐंठन होना, पैरों और टखनों में सूजन होना, त्वचा में खुजली होना। दोस्तों, हमारे चैनल के माध्यम से आप अपना ज्ञान बढ़ाएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।